आज हम लोग चैप्टर सिक्स बालकः कन्दुकेन क्रीडति यानी करण कारक तृतीया विभक्ति को देखेंगे, जिसमें से या के द्वारा चिन्ह है इसका। और यहाँ हम लोग शीर्षक में ही देख रहे हैं, बालकः कन्दुकेन क्रीडति यानी लड़का गेंद से खेलता है, खेलने का कार्य कर रहा है। और किसके द्वारा? तो गेंद के द्वारा, गेंद से खेल रहा है। तो उदाहरण यहाँ पे शीर्षक एक उदाहरण के रूप में भी हम देख सकते हैं। और आगे बढ़ने से, चैप्टर में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले करण कारक के बारे में थोड़ा सा हम लोग जानेंगे। जिसकी सहायता से कार्य संपन्न होता है, यानी जिस साधन के द्वारा कार्य पूरा किया जाता है, वह करण कारक कहलाता है। और इसमें तृतीया विभक्ति होती है, जिसका चिन्ह से या के द्वारा है। तो अब हम लोग आएंगे चैप्टर में, अनुवाद हम लोग धीरे धीरे देख लेंगे पूरे चैप्टर का। बालकः कन्दुकेन क्रीडति, लड़का गेंद से खेलता है। बालकाः कन्दुकेन क्रीडन्ति, लड़के गेंद से खेलते हैं। विवेकः कलमेन लेखं लिखति, विवेक कलम से लेख को लिखता है। सः कलमेन लेखं लिखति, वह कलम से लेख को लिखता है। अहं नेत्राभ्यां पश्यामि, मैं आँखों से देखती हूँ। यहाँ नेत्राभ्याम या द्विवचन यानी दो आँखों से देखती हूँ, यहाँ दो की दो की संख्या को ये दर्शा रहा है। अहम चरणाभ्याम चलामि, मैं पैरों से चलती हूँ, यहाँ भी द्विवचन का प्रयोग है। पुत्र जनकेन सह आपणं गच्छति, पुत्र पिता के साथ बाजार जाता है। मालाकारः जलेन वृक्षान् सिंचति, माली जल से वृक्षों को सींचता है। गजः शुण्डेन शाखाः त्रोटयति, हाथी सूंड सूंड से शाखाओं को तोड़ता है। शिशु क्रीडनकैः क्रीडति, बच्चा खिलौने से खेलता है। बालकाः परिश्रमेण पठन्ति, बच्चे परिश्रम से पढ़ते हैं। राधा सीतया सह संभाषणं करोति। राधा सीता से, सीता के साथ बातचीत करती है। अक्षय बस्यानेन विद्यालयं गच्छति। अक्षय बस से विद्यालय जाता है। तत्र सः परिश्रमेण पठति। वहाँ वह परिश्रम से पढ़ता है। सः मित्रैः सह संभाषणम् अपि करोति। वह मित्रों के साथ बातचीत भी करता है। सः दूरवीक्षणेन खेलं पश्यति। वह दूरदर्शन से खेल को देखता है। संगणकेन स्वकार्यम् अपि करोति। कंप्यूटर से अपना कार्य भी करता है। तो ये पूरे पाठ में हम लोगों ने देखा से तृतीया विभक्ति करण कारक का प्रयोग किया गया है और हम लोग पूरे पाठ में लगभग हर लाइन में से या के द्वारा का प्रयोग हम लोग देख रहे हैं। तो अनुवाद को ध्यान से सुन करके संस्कृत की कॉपी में लिख लेना है। अगले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन आंसर्स को करेंगे। बाय।